दोस्तों आज की क्लास में हम, आज की पहली क्लास है आपकी Beltron की और इसमें हम Ms word सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम Ms word को स्टार्ट कर लेते हैं। विंडोज़ आर टाइप करेंगे, विनवर्ड हम स्टार्ट लिखेंगे उसमें रन में, तो आपका विनवर्ड खुल जाएगा। अब यहाँ पे हमको का, काम क्या करना है, आपको इस चैप्टर में क्या-क्या सीखने को मिलेगा वो हम समझेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फाइल मेनू मिल जाएंगी और होम मेनू मिल जाएगी। इस क्लास में पहली क्लास है जिसमें आपको फाइल मेनू और होम मेनू हम आपको सिखाएंगे। तो सबसे पहले आप Ms word क्या होता है वो समझ लीजिए यहाँ पे, ठीक है। और ये सारे ऑप्शंस क्या होते हैं वो क्लियर कर लीजिए। तो Ms word हमारा जो है वो एक डॉक्यूमेंट्स बेस पे काम करने वाला सॉफ्टवेयर है। मतलब इसमें आप कुछ टाइप कर सकते हैं, कुछ लिख सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं और कुछ डिज़ाइन इस पे बना सकते हैं। आप इस पे लेटर टाइप कर सकते हैं, आप इस पे क्वेश्चन टाइप कर सकते हैं, बहुत सारे इस पे काम कर सकते हैं Ms word पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको एक मिल जाएगा रेड कलर का, जिसको बोलते हैं क्रॉस, ठीक है। ये क्रॉस है, क्लोज है, तो यहाँ से आप किसी भी सिस्टम को क्लोज कर सकते हैं। यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये क्लोज हो जाएगा। यहाँ पे दिया जाता है मैक्सिमाइज, इससे आप Ms word को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। ये आपका मिनिमाइज है, इस पर क्लिक करेंगे तो मिनिमाइज हो जाएगा, मतलब नीचे की ओर चला जाएगा। तो ये कुछ कुछ ऑप्शंस है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे दिया जाता है डॉक्यूमेंट्स वर्ड लिखा लिखा गया है। ये आपका डॉक्यूमेंट्स टाइटल, यहाँ पे टाइटल बार इसका नाम है, इस पे आप टाइटल्स लिख सकते हैं। जैसे ही हम कोई फाइल सेव करेंगे वो डॉक्यूमेंट वन या किसी अदर नाम से सेव हो जाएगा, जो नाम आप डालिएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलता है फाइल, होम, इंसर्ट। ये सारे ऑप्शंस जो हैं इनको क्या बोलते हैं, तो file, home, insert, design, layout जितने भी हैं इन सारे को मेन्यू बोलते हैं हम लोग, ठीक है। ये हमारा मेन्यू हो जाता है। चलिए तो हम एक एक करके स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे फाइल मेन्यू। यहाँ पे चलते हैं फाइल पे, और एक चीज़, फाइल मेन्यू स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे भी थोड़ा सा हम देख लेते हैं। तो ये आपका पेज है जहाँ पे आप कुछ डिज़ाइन कीजिएगा, कुछ लिखिएगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाता है ये जो रोलर है आपका स्केल, जिसको बोलते हैं, पेपर को मेजरमेंट करने के लिए, पेपर को साइज मिलाने के लिए हम इसका यूज करते हैं। और ये जो ब्लिंक कर रहा है आप इसको कर्सर बोल सकते हैं, ठीक है। Ms word में जो ब्लिंक करता है इसको हम लोग कर्सर बोलते हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं आपका फाइल मेन्यू। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, आप फाइल पे जाते हैं तो फाइल मेन्यू पे आपको मिलता है यहाँ information, new, open, save, save as, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं।
अब इन सारे ऑप्शंस का यूज क्या है वो हम पहले समझ लेते हैं। ठीक है, क्लिक किए हैं तो सबसे पहले आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है। देखिए ये जो ऑप्शंस आपको मिल रहा है ये आपका 2016 में मिल रहा है। ठीक है, इसके पुराने वाले वर्जन में इतना सारा ऑप्शंस नहीं रहेगा। चाहे आप 2007 करें, 2010 करें, 10 में शायद मिल जाएगा ये, लेकिन 2007 में ये ऑप्शंस आपको नहीं देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दिखता है तो यहाँ पे पहले प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट्स, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट्स और मैनेज डॉक्यूमेंट्स का तीन ऑप्शंस मिल जाता है। प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट्स क्या होगा, आप यहाँ पे अगर डॉक्यूमेंट्स में पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट्स में आप यहाँ पे कुछ इश्यूज चेक करना चाहें तो आप यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट्स में कोई इश्यूज चेक कर सकते हैं। मैनेज डॉक्यूमेंट में अगर आपके पास दो तीन फाइल है उसको आप यहाँ से मैनेज करके रख सकते हैं। ठीक है, एंड रिकवर भी कर सकते हैं, आप उसको रिकवर करके भी देख सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे बताया गया है। आइए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे न्यू से। तो न्यू पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट मिल जाएगा। यहाँ पे आप जैसे ही इस पे क्लिक कीजिएगा तो एक आपके पास पेज आ जाएगा, खाली पेज, न्यू ब्लैंक। अब इसका शॉर्टकट की भी होता है, इसमें न्यू का ऑप्शन होता है कंट्रोल एन। आप कंट्रोल एन करके भी डायरेक्ट ये फाइल ओपन कर सकते हैं। चलिए अब आते हैं हम यहाँ ओपन पे। तो ओपन का काम होता है कोई भी आप फाइल बनाए हैं और उस फाइल को ओपन करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हमारे पास यहाँ पे कुछ कुछ फाइल सेव है पहले से, ठीक है, रिसेंट में वो दिखाता है, यहाँ दिखा रहा है। अब हम इस फाइल को ओपन करना चाहें तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा फाइल क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा जो हम बनाए हैं। फिर बाद में आप इसको एडिट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका शॉर्टकट की भी होता है कंट्रोल ओ, ओपन का शॉर्टकट की कंट्रोल ओ से आप ओपन कर सकते हैं। आप यहाँ पे कोई फाइल सेव कीजिएगा वो रिसेंटली यहाँ पे फाइल सेव होते रहेंगे। चलिए, तो ये तो क्लियर हो गया आपका। न्यू से नया पेज लेने के लिए हम काम करेंगे। ओपन से कोई भी फाइल आप सेव करके रखे हैं उसको आप ओपन कर सकते हैं। अब हम आते हैं सेव पे। तो सेव का काम होता है, पहले तो इसको हम क्लोज कर लेते हैं। सेव का काम होता है कोई भी फाइल को सेव करना, किसी भी फाइल को आप सेव कर सकते हैं। जैसे इसके अंदर कुछ बनाए हैं आप, ठीक है, हम यहाँ पे कुछ टेक्स्ट लिख देते हैं और इस टेक्स्ट को ही हम सेव करेंगे। जैसे ये हमारे पास टेक्स्ट आ गए हैं, अब इसको हम सेव करना चाहते हैं तो आप कंट्रोल एस या एफ ट्वेल्व से भी सेव कर सकते हैं फाइल को, कंट्रोल एस से भी सेव कर सकते हैं, या फिर फाइल पे जाके यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके भी आप <clears throat> file को सेव कर सकते हैं। सेव पे गए, अब यहाँ से पूछेगा कि ब्राउज करना है आपको, ठीक है, ब्राउज पे क्लिक किए हैं। अब यहाँ पे जैसे ही फाइल का नाम ऐड करेंगे वो आपका फाइल सेव हो जाएगा। कहाँ सेव करना चाहते हैं आप, तो हम यहाँ पे डी ड्राइव में सेव करना चाहते हैं। डी ड्राइव यहाँ पे टाइप किए, यहाँ पे फाइल का नाम यहाँ पे कुछ भी आप एंटर करें, सेव करें। तो ये जो फाइल आपका यहाँ पे जो हम टाइटल बार उस टाइम बता रहे थे, यहाँ पे देखिए 96 अभी डॉक्यूमेंट था कुछ देर पहले, अभी 96 में कन्वर्ट हो गया। तो यहाँ आप टाइटल बार देख सकते हैं कि जो चेंज हो जाएगा, जो नाम से आप फाइल सेव कीजिएगा वो यहाँ पे बदल जाएगा।
राइट। अब देखिए ये फाइल हमारा सेव हो चुका है। क्लिक किए फाइल पे, अब ओपन करके देखते हैं हम यहाँ से, तो देखिए ये रिसेंट में यहाँ पे शो हो रहा है। अगर यहाँ पे नहीं है आपका फाइल या शो नहीं कर रहा है तो आप जहाँ फाइल सेव किए हैं वहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। कहाँ सेव किए हैं, ब्राउज पे चलते हैं। ब्राउज पे जाने के बाद डी ड्राइव में सेव किए हैं ना, डी ड्राइव पे चल गए हैं और जिस नाम से फाइल सेव किए हैं 96, हम यहाँ पे 96 टाइप किए हैं, वो सेलेक्ट हो गया। और then open करेंगे तो हमारा फाइल क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से भी ओपन कर सकते हैं, ब्राउज में जाके भी ओपन कर सकते हैं, रिसेंटली फाइल ओपन हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो सेव ऑप्शन क्लियर हो गया। सेव का शॉर्टकट की भी समझ में आ गया कि सेव होता कैसे है, सेव हम करेंगे कैसे। किस तीन ऑप्शंस बताए हैं सेव करने के लिए, कंट्रोल एस, उसके बाद एफ ट्वेल्व, उसके बाद यहाँ फाइल पे जाके सेव कर सकते हैं, राइट। अब आइए आप यहाँ पे फाइल पे हम चलते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक सेवेज का ऑप्शंस। अभी सेवेज का काम क्या है वो हम समझ लेते हैं। तो सेवेज का काम होता है किसी भी फाइल को डुप्लीकेट्स बनाना, डुप्लीकेट्स सेव करना। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए कि आप ये जो फाइल बनाए हैं, अब इस फाइल का नाम 96 है, इसमें आप फाइल बना दिए हैं। अब एक और कोई है जो कि इस फाइल में कुछ एडिट कर दिया या फिर सेम यही फाइल को सेव कर रहा है, तो क्या करेगा वो अपने नाम से फाइल को सेव कर देगा। फाइल दोनों में सेम ही चीज डेटा रहेगा, लेकिन नाम क्या रहेगा, बदल जाएगा। चलिए करके देखते हैं। हम फाइल पे गए हैं, सेवेज पे गए हैं, अब यहाँ पे ब्राउज पे जाते हैं तो देखिए एक 96 के नाम से हम फाइल सेव करके रखे हैं और एक 9 कर देते हैं, 969 के नाम से हम फाइल को सेव कर देते हैं। सेव हो गया। अब क्या होगा, यहाँ पे आप देखिए 969 के नाम से फाइल हमारा सेव है और एक फाइल था 96 के नाम से सेव, और दोनों में क्या है, सेम डेटा है। इसमें भी वही डेटा और उसमें भी वही डेटा। आप दोनों खोलिए फाइल को, फाइल पे गए, ओपन पे गए, ये हमारा एक डेटा है, एक हमारा ये डेटा है। हम इसको ओपन करेंगे तो सेम यही चीज़ खुलेगा, या फिर फाइल पे गए हम, ओपन पे गए हम, इसको खोलेंगे तो सेम हमारा यही चीज़ होगा। सिर्फ क्या हो गया, सेवेज में नाम अलग अलग हो गया, मतलब डुप्लीकेट्स कॉपी तैयार कर सकते हैं आप सेवेज से। सिंपल सा तरीका है, आप सेवेज का काम करके डुप्लीकेट्स कॉपी तैयार करके रख सकते हैं। क्लियर है। अब आइए प्रिंट, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, प्रिंट का ऑप्शन मिलता है कि आप जो भी फाइल बनाए हैं, ठीक है, इस फाइल को प्रिंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। इसका भी शॉर्टकट की होता है कंट्रोल पी। आप शॉर्टकट की पे ज़्यादा ध्यान दें, शॉर्टकट की भी पूछ सकता है आपको एग्जाम में, ठीक है। तो कंट्रोल पी होता है आपका फाइल को प्रिंट करने के लिए। अब आप यहाँ पे देखिए कि ये प्रिंट का ऑप्शन दे रहा है, यहाँ पे आप ये क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्ट प्रिंट हो जाएगा। यहाँ पे कॉपी का ऑप्शन दे रहा है, यहाँ पे क्या होगा कि आप इस पेज को कितना कॉपी प्रिंट करना चाहते हैं, मतलब सिंगल पेज है, इसको आप कितना कॉपी प्रिंट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ से टू थ्री फोर जितना कॉपी डालेंगे वो उतना कॉपी हमको निकाल के देगा, ठीक है, डुप्लीकेट्स बना के देगा, राइट।
आइए यहाँ पे आपको यहाँ पे सेटिंग्स मिल जाएगी कुछ कुछ सेटिंग्स क्या होगा, जैसे यहाँ पे दिया गया सबसे पहले तो आप यहाँ से प्रिंटर का सेटिंग कर सकते हैं। आपके पास जो भी प्रिंटर ऐड है वो यहाँ पे शो हो जाएगा, जो सा भी प्रिंटर ऐड होगा वो यहाँ पे आपका शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप पेजेस चेक कर सकते हैं, आप सारे पेज को प्रिंट करना चाहते हैं या फिर कस्टम पेज को। <clears throat> ठीक है, आप यहाँ पे पेज अगर लिख दीजिएगा हमको दो पेज चाहिए, ठीक है, तो दूसरा पेज से प्रिंट होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर हमको एक से एक ही पेज चाहिए तो हम एक लिखेंगे, वो एक ही पेज का प्रिंट करके हमको वो देगा वापस। ठीक है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास अभी सिंगल पेज ही है तो मेरा सिंगल पेज ही प्रिंट होगा। अगर दो रहता तो दो पेज प्रिंट होता। तो अभी हम ऑल ही करके रखते हैं, मेरे पास अभी कुछ है नहीं पेपर, तो हम सिंगल रखेंगे। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कैसा प्रिंट करके रखना है। तो इसी तरह से सारे सेटिंग्स हम कर लेंगे, पेपर का सेटिंग्स मिला लेंगे, यहाँ पे ए फोर पेपर रखेंगे, ठीक है, मार्जिन सेट कर लेंगे। मार्जिन यहाँ पे आपको मिल जाएगा लेफ्ट राइट टॉप बॉटम। ठीक है, अब जब हमारा पेज जब सेट हो जाएगा तो आप आराम से यहाँ से प्रिंट करेंगे तो डायरेक्ट ये आपका प्रिंटर जो भी रहेगा वो सेव करके देगा। अगर आपके पास प्रिंटिंग प्रिंटर नहीं है तो ये क्या बन जाएगा, पीडीएफ में फाइल बन जाएगा, तो आप यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। क्लियर है? तो प्रिंट ऑप्शन का काम होता है बेसिकली प्रिंट करने के लिए। चलिए अब फिर हम चलते हैं फाइल पे। तो यहाँ पे शेयर का एक ऑप्शन मिल गया है जिसके माध्यम से आप इस डॉक्यूमेंट्स को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, ईमेल के थ्रू, ऑनलाइन के थ्रू, पीपल शेयरिंग के थ्रू, किसी भी माध्यम से आप इसको शेयर कर सकते हैं शेयर ऑप्शन से। ठीक है, एक्सपोर्ट का काम होता है कि आप Ms word में किसी भी फाइल, फाइल को आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे ये हमारा फाइल है, इसको हम चाहते हैं पीडीएफ में कन्वर्ट करना, तो फाइल पे जाएंगे, एक्सपोर्ट पे जाएंगे और यहाँ पे क्रिएट लिखा हुआ है, यहाँ पे क्रिएट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये फाइल पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पीडीएफ में कन्वर्ट होने के लिए यहाँ पे रेडी है। अब इस फाइल का कोई भी नाम आप दे सकते हैं और जहाँ सेव करना है वो ड्राइव चूज कर ले, पब्लिश कर दे, तो ये क्या हो जाएगा, पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आपका 2016 में सिर्फ दिया है, इसके पहले वाला वर्जन आपका 2007 है, ये सारे ऑप्शंस में नहीं मिलेगा ये सारा चीज़। ठीक है, ये याद रखिएगा आप। एक्सपोर्ट क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्लोज दिया जाता है। ये ऑप्शंस आप सिस्टम को बंद कर सकते हैं, मतलब जो एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं Ms word उसको क्लोज करना होता है तो आप यहाँ से जाके क्लोज कर सकते हैं। इसका शॉर्टकट ये होता है अल्ट एफ फोर, या यहाँ पे क्लोज मारेंगे तो ये आपसे क्लोज करने के लिए पूछेगा। आप यहाँ पे सेव करना चाहते हैं तो सेव करेंगे, डोंट सेव करना चाहते हैं तो डोंट सेव करेंगे, कैंसिल करना चाहेंगे तो कैंसिल कर सकते हैं। तो आप यहाँ से Ms word को क्लोज कर सकते हैं या फिर यहाँ से डायरेक्टली क्लोज कर सकते हैं। दो ऑप्शन है आपके पास, कहीं से भी क्लोज कर सकते हैं।
ठीक है, ये अकाउंट्स का सेटिंग दिया है जो कि आपका जो Ms word एक्टिवेशन किससे है वो यहाँ पे अकाउंट सेटिंग है, ये हमारे काम का नहीं है। ऑप्शंस में कुछ कुछ ऑप्शंस दे दिए जाते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे कोई ऑप्शंस ऑन करना या ऑफ करना चाहें तो हम यहीं पे जाएंगे, कस्टमाइज रिबन में जाएंगे, यहाँ से बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे डेवलपर टूल दिया गया है, डेवलपर मेनू यहाँ पे नहीं है तो आप यहाँ से टिक करके इसको ओके करिएगा तो यहाँ पे एक डेवलपर मेन्यू आ जाएगा। देखिए यहाँ पे आ गया। तो ये सारे ऑप्शंस को आप यहाँ से जाके चेंज कर सकते हैं, सेटिंग्स है चेंज कर सकते हैं। कस्टमाइज में आके अगर आपको ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा सेटिंग्स मिल जाएगा, बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाएंगे जिन्हें आप यहाँ पे ऐड करके रख सकते हैं। अब then okay करेंगे तो ये भी यहाँ से हट जाएगा। तो ये आपका फाइल मेनू का कुछ कुछ सेटिंग्स था, ठीक है, जो कि मैंने आपको बता दिया इस वीडियो में। तो अभी आप फाइल मेनू ही समझिए कि फाइल मेनू में क्या-क्या सेटिंग्स हैं, क्या-क्या यूजेस हैं। बाकी हम अगले वीडियो में बात करेंगे और सारे चीज़ क्या है।